घर इतना ज़्यादा मतलब कि खराब स्थिति में था कि जब बरसात के दिनों में पानी गिरता था ना तो उसमें पानी चूता था। तो बहन है, शादी करवाना है, घर खर्चा चलाना है, ढाई सौ रुपये में कैसे ही चलेगा। एक मेरे सामने एक वीडियो आता है जहाँ पर लिखा हुआ है यूट्यूब से पैसे कैसे कमाएं। चलो वहाँ पर थोड़ा बहुत अपलोड करूंगा, जो भी व्यूज़ आएगा पैसा अर्निंग शुरू हो जाएगा। गाँव वाले लोग, घर वाले, बगल वाले सब बोलते थे ये तो लड़का पागल हो गया, मोबाइल पे अपना वीडियो कैमरा ऑन करता है और क्या क्या बकता रहता है। इसी बीच एक बहुत बड़ा दुर्घटना हो गया कि मेरे चैनल का जो एडसेंस अकाउंट है वो डिसेबल्ड हो गया परमानेंटली। अब मतलब करूँ तो करूँ का, आप यूट्यूब करूँ कि जॉब करूँ कि साइबर कैफे में काम करूँ कि घर का बात सुनूँ कि जाके जॉब ज्वाइन कर लूँ। हाय दोस्तों, मेरा नाम है Manoj Dey, मैं झारखंड राज्य के धनबाद जिले से बिलोंग करता हूँ, एक छोटे से गाँव से। मेरे पापा दोस्तों Cycle Puncture बनाने का काम करते थे, जो कि ढाई सौ रुपये पहले जो है वो मतलब रोज़ाना कमाते हैं। तो उनका जो है वो पढ़े लिखे कम है, बट उनका जो ज्ञान वाली बातें हैं ना वो काफ़ी अच्छा करते हैं, मतलब लोगों की ज़िंदगी संवर सकता है अगर उनको बातों को फॉलो किया जाए। लेकिन दोस्तों जब वो किसी को कुछ ज्ञान वाली बातें करते थे ना तो उनको वो वैल्यू नहीं करते थे, क्योंकि उनके नज़र में मेरे पापा एक Cycle Puncture बनाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों मेरे लिए तो वो मेरा बाप है और उनका ओहदा मेरे लिए काफ़ी ऊंचा है। तो मुझे उसी टाइम समझ में आ गया कि इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में अगर आपके पास पैसा ना हो, आपका ओहदा ऊंचा ना हो ना, तो कोई भी आपको वैल्यू नहीं करता। सो हाय दोस्तों, आप सबका फिर से एक नए ब्लॉग पे स्वागत है। सो दोस्तों अभी आप लोग देख रहे हो मेरे पीछे है जोश टॉक का लोगो, तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा मैं हूं अभी जोश टॉक के स्टूडियो पे और मैं जोश टॉक के मंच पे अभी खड़ा हूं। तो दोस्तों अभी जो ये वीडियो क्लिप आपने देखा ना, ये इसे, इसे कहते हैं व्लॉग्स बनाना, व्लॉगिंग करना, वीडियोस बनाना। आज के डेट पे दोस्तों मैं यही काम करके, व्लॉग्स बना करके, वीडियोस बना करके यूट्यूब के थ्रू ढाई लाख रुपये कमा रहा हूँ। तो आप लोगों को दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा अपना यूट्यूब का जर्नी बताऊंगा कि मेरा जन्म से लेकर के जो यूट्यूब का जो सफ़र रहा, मैं कैसे मतलब इसको कंप्लीट किया, मुझे क्या-क्या झेलना पड़ा। तो आप लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा motivation मिलेगा, आप भी अपने लाइफ में कुछ अच्छा कर पाओगे। और मैंने कैसे किया पूरा जर्नी आप लोगों को मैं बताऊंगा। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरा जन्म हुआ झारखंड राज्य के धनबाद जिले में एक छोटे से गाँव में, ठीक है। और मेरे पापा जो है साइकिल रिपेयरिंग का काम करते थे, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया। तो उनका रोजाना का जो इनकम था वो ढाई सौ रुपये हुआ करता था। और मेरा सिर्फ हम लोगों का एक ही घर था, जो कि कच्चा मकान उसको बोलते हैं, मिट्टी का घर, जिसमें खपरा हुआ करता था। उसी घर में मेरे फैमिली में मेरे दादी, मेरी दो बहन, मैं, मम्मी पापा, छः लोग रहते थे। दोस्तों वो घर इतना ज़्यादा मतलब कि खराब स्थिति में था कि जब बरसात के दिनों में पानी गिरता था ना तो उसमें पानी चूता था, ठीक है। और उसी घर में हम लोग रहते थे कि मिट्टी का चूल्हा हुआ करता था जिसमें मम्मी खाना पकाती थी और उसी में हम लोग रहते थे। पढ़ाई भी उसी में करना है, सोना भी उसी में है, खाना भी उसी में है। तो बहुत ज़्यादा दयनीय स्थिति था, परिस्थिति बहुत ही ज़्यादा खराब था एक तरह से आप लोग बोल सकते हो। तो जैसा कि मैंने बताया कि मेरे पापा तो ढाई सौ रुपये पर डे कमाते थे, तो उनका उतना हैसियत नहीं था कि वो एक अच्छे स्कूल में मुझे पढ़ा सके। तो मुझे उन्होंने जो एक सरकारी स्कूल में ही एडमिशन करवा दिया, जहाँ पर कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगता था। तो सरकारी स्कूल का जो पढ़ाई होता है वो आप लोगों को पता ही होगा भली भांति कि वहाँ के जो टीचर्स है वो भी उतना ध्यान नहीं देते और बच्चे भी उसी किस्म के होते हैं। मैं भी कुछ उसी प्रकार का था, मुझे भी नहीं पता था कि पढ़ाई लिखाई करके आगे क्या इसका अहमियत है। तो फिर पापा ने मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है समझाया कि पढ़ाई लिखाई करके आप लाइफ में बहुत कुछ अच्छा कर सकते हो। तो मैंने पढ़ाई में भी ध्यान देना उस टाइम से शुरू किया कि नहीं, ज़िंदगी में कुछ अच्छा करना है।
और पापा का एक सपना था कि मैं पढ़ लिख करके एक सरकारी नौकरी ले सकूँ, ठीक है। इसीलिए वो मुझे काफ़ी ज़्यादा मतलब कि समझाते थे, ज्ञान देते थे कि भाई पढ़ो पढ़ो, ठीक है। तो मैं पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छा खासा था। तो इसी तरह से दोस्तों मैंने सरकारी स्कूल में ही थोड़ा ध्यान से पढ़ाई लिखाई करने लगा। तो मेरा टेंथ मैंने वहाँ से कंप्लीट किया और अच्छे मार्क्स के साथ कंप्लीट किया, फर्स्ट डिवीजन पे मैं आया, ठीक है, टेंथ में। तो पापा खुश होकर के मुझे एक computer गिफ्ट करते हैं, लेकिन वो computer ऐसे ही नहीं आता, काफ़ी उसमें मशक्कत करना पड़ता है, क्योंकि मेरे पापा दस बारह हज़ार का वो computer साइज आया था ऐसे चार साल पहले, वो पैसे मेरे पापा जो है अकेले नहीं दे पाए। मेरे नानी घर से कुछ लिया, मैंने अंकल से लिया, पापा ने कुछ दिए, सबको जोड़ करके एक computer मेरे पापा ने मुझे गिफ्ट किया। काफ़ी मुझे खुशी भी हुआ कि चलो मुझे एक नया चीज़ मेरे घर पे आ जाया है। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि इंटर करने की जब बात आई तो मैंने एक सरकारी कॉलेज से फिर इंटर कंप्लीट किया। अब इंटर कंप्लीट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बात आता है कि अब मुझे क्या करना लाइफ में। तो मुझे तो ऐसा फील हो रहा था कि मैं डिप्लोमा या फिर बीटेक करूं, लेकिन मेरे पापा को उतना हैसियत नहीं था। तो मैंने पापा ने कहा कि तुम आईटीआई कर लो, क्योंकि आईटीआई में उतना खर्च नहीं होता, मतलब कम पैसे में आप आईटीआई कंप्लीट कर सकते हो। तो आईटीआई में एडमिशन लेने के टाइम दोस्तों पता चला कि पंद्रह हज़ार रुपये वहाँ पर चाहिए एडमिशन के टाइम पे। अब वो पंद्रह हज़ार रुपये मेरे पापा के लिए बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि आप समझ सकते हो पर डे अगर जो ढाई सौ रुपये कमा रहे हैं वो पंद्रह हज़ार रुपये कहाँ से मतलब अचानक से दे एक बार में। तो फिर मैंने क्या किया, वो जो मेरा शौकीन वाला चीज़ था computer, उसको मुझे मुझे जो है बेचना पड़ा। उसको बेच करके कुछ पैसे घर से मिला करके इधर उधर करके पंद्रह हज़ार इकट्ठे किए। उसके बाद मेरा आईटीआई में एडमिशन हुआ। आईटीआई में एडमिशन होने के बाद दोस्तों मैंने वहाँ पर आईटीआई करना शुरू किया। करते करते अपने पॉकेट मनी निकालने के लिए, ठीक है, क्योंकि घर से इतना ज़्यादा मतलब कि दयनीय स्थिति था, आप लोग समझ रहे हो, दो बहन है, शादी करवाना है, घर खर्चा चलाना है, ढाई सौ रुपये में कैसे ही चलेगा। तो मैंने क्या किया कि अपना भी पॉकेट मनी निकालने के लिए पढ़ाई भी करवाने लगा, ठीक है, टीचिंग करवाने लगा, छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाने लगा। उसके बाद वो थोड़ा बहुत पैसा आ जाता था, उसी से मैं कॉलेज वगैरह जाया करता था, साइकिल से जाया करता था उस टाइम, चौदह किलोमीटर डेली साइकिल में जाना, फिर आना, धूप में गर्मी में, ठीक है। तो उसी तरह से आईटीआई कंप्लीट किया किसी तरह। अब आईटीआई जब मेरा कंप्लीट हो गया, उसके बाद घर से प्रेशर आने लगा कि अब तुम्हें कोई जॉब वगैरह करना है, क्योंकि बड़े दीदी का तो बड़ी दीदी का जो शादी हो चुका था, बट छोटी वाली का भी बाकी था। तो पापा ने कहा अब तुम कुछ जॉब वगैरह करो। तो मैंने आईटीआई कंप्लीट करके एक कंपनी से मुझे ऑफर आया, जो कि कपड़े का फैक्ट्री था गुजरात में। अब गुजरात में मुझे वहाँ पर बुलाया गया, मेरा इंटरव्यू में सिलेक्शन हो गया। वहाँ पर बताया गया कि दस हज़ार रुपये महीने का मुझे मिलेगा। तो मैं गुजरात वहाँ से तीन दोस्तों के साथ निकल पड़ा। अब गुजरात चला गया। गुजरात जा कर के दोस्तों वहाँ पर जब मुझे काम करने के लिए मेरा फर्स्ट डे जब था, मैं गया काम करने जब फैक्ट्री पे, तो भाई मैंने देख कर मेरा होश उड़ गया, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर जो है ना बहुत बड़े बड़े मशीन्स लगे हुए थे जिन्हें मुझे ऑपरेट करना था। वो तो सिखा देते मतलब प्रैक्टिस के साथ। और वहाँ का जो टेम्परेचर था वो इतना ज़्यादा गर्मी था, फोर्टी टू फोर्टी फाइव डिग्री वहाँ का टेम्परेचर था, इतना गर्मी, और उस गर्मी में काम करना है, उतना बड़ा मशीन चलाना। मैं समझ गया भाई मेरे बस की बात नहीं है, मेरे से नहीं हो पाएगा। तो मैंने क्या किया, एक दो दिन काम किया, उसके बाद फिर डिसीजन ले लिया कि मेरे से होगा नहीं। मैंने घर पे कॉल किया तो मम्मी ये लोग रोने लगी, बोले कि छोड़ो तुमसे नहीं होगा तो तुम घर आ जाओ, फिर देख लेंगे कुछ अच्छा हो जाएगा।
तो फिर मैंने डिसीजन लिया कि घर चलते हैं। फिर मैं रिटर्न दोस्तों वहाँ पर सात दिन तक रहा, उसके बाद सात दिनों के बाद ही रिटर्न घर चला गया। तब मैंने दोस्तों क्या किया कि टीचिंग तो फिर से मैंने कंटिन्यू कर दिया, बच्चों को पढ़ाना घर आ करके। उसके बाद साथ ही साथ एक साइबर कैफ़े में भी ज्वाइन कर लिया काम करने के लिए। अब साइबर कैफ़े से मुझे महीने के 900 से हज़ार रुपये मिलते थे और ट्यूशन पढ़ा करके मैं एक हज़ार रुपये कमा लेता था, मतलब दो हज़ार रुपये महीने का मैंने कमाना शुरू कर दिया। और साथ ही साथ अब घर से ये होने लगा कि तुम प्रिपरेशन करो रेलवे एसएससी जो गवर्नमेंट सरकारी नौकरी होता। क्यों दोस्तों आप लोगों को पता होगा गाँव का ये माहौल है, अभी भी माहौल है कि बच्चों को अगर काबिल बनाना है तो एक ही रास्ता है, सरकारी नौकरी दिला दो उसको, किसी तरह से अच्छे से पढ़ाई वगैरह करवाओ। सरकारी नौकरी अगर आपका हो जाए आपके बच्चे का तो आपका बच्चा काबिल हो जाएगा। तो मेरे पापा का भी यही सोच था, गाँव का सोच था, पूरे शहर का सोच था। तो पापा ने बोला कि तुम जाओ एक इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले लो और प्रिपरेशन करना शुरू कर दो ताकि एक नौकरी हो जाए। तो मैंने क्या किया कि फिर से वहाँ पर एडमिशन ले लिया एक इंस्टीट्यूट पे और वहाँ पर मैंने पढ़ाई शुरू कर दिया। वो मजबूरी में, मेरा इंटरेस्ट एक्चुअल में नहीं था, मुझे जॉब नहीं लेना था सरकारी नौकरी में अभी, मतलब कि मेरा इंटरेस्ट ही नहीं था। फिर भी पापा के कहने पे मैंने एडमिशन लिया, पढ़ाई वगैरह करने लगा, अच्छे तरीके से पढ़ने लगा। अब दोस्तों क्या हुआ कि साइबर कैफ़े में ही काम करते करते एक मेरे सामने एक वीडियो आता है जहाँ पर लिखा हुआ है यूट्यूब से पैसे कैसे कमाएं। तो मेरा तो भाई मैंने सोचा यूट्यूब से पैसे भी कमा सकते हैं। तो मैंने यूट्यूब पे उस वीडियो पे क्लिक किया और वहाँ पर डिटेल जा करके देखा तो पता चला यूट्यूब पे हम लोग वीडियोस बना करके, वीडियोस अपलोड करके पैसा कमा सकते हैं। और यूट्यूब पे उस टाइम कोई भी रूल वगैरह नहीं था। आज आपने चैनल बनाया, आज ही के दिन से आपका चैनल पर ऐड आना शुरू हो जाएगा, आप ही आज ही के डेट से आपका रेवेन्यू जनरेट होना शुरू हो जाएगा अगर आपका व्यूज़ आता है तो। तो मैंने क्या किया कि एक सिंगिंग चैनल ओपन कर लिया, क्योंकि दोस्तों मेरा सिंगिंग में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट था। मैंने सोचा गिटार, मैं थोड़ा बहुत गिटार भी प्ले कर लेता हूँ, तो मैंने सोचा चलो वहाँ पर थोड़ा बहुत अपलोड करूँगा, जो भी व्यूज़ आएगा पैसा अर्निंग शुरू हो जाएगा। तो मैंने एक चैनल ओपन कर लिया, वहाँ पर गिटार प्ले कर करके डालना शुरू किया। बट दोस्तों उसमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला, ना कोई व्यूज़ ना कोई ग्रोथ। छः सात महीने मैंने उस चैनल पर काम किया, थर्टी सब्सक्राइबर्स थे, थर्टी का थर्टी ही रह गया। छः महीने में तीस सब्सक्राइबर, तीस का तीस, कोई नहीं सब्सक्राइब करता था। और उसके बाद क्या हुआ कि मैंने समझ गया कि इससे मेरा कुछ होना नहीं है। फिर मैंने दोस्तों एक और यूट्यूब चैनल बनाया कुछ गांव के लड़कों के साथ, कॉमेडी चैनल, अमित भड़ाना को देख करके। तो फिर दोस्तों मैंने उस कॉमेडी चैनल को कंटिन्यू किया छः सात महीने, उसमें भी काम किया, बट उसमें भी कोई भी ऐसा कुछ रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिला। फिर उसको भी मैंने बंद कर दिया। अब दोस्तों मैंने फाइनली डिसीजन लिया, मैंने सोचा कि मैं आखिर क्या वीडियोस बना करके लोगों को कुछ सिखा सकता हूँ, कुछ जानकारी दे सकता हूँ, क्या अच्छा कंटेंट बना सकता हूँ। तो मुझे पता चला कि मैं टेक कैटेगरी पर अच्छा कुछ कर सकता हूँ। क्यों दोस्तों, मेरा इंटरेस्ट था मैट्रिक से ही, मेरा फ़ोन में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, लैपटॉप्स, ये सब पे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था। तो मैंने एक टेक चैनल फाइनली ओपन किया टेक्निकल मनोज के नाम से, और उस पर मैंने टेक वीडियोस अपलोड करना शुरू किया। कोई एप्लीकेशन का रिव्यू कर देना, कोई लॉन्चर के बारे में बता देना, फ़ोन के बारे में बता देना। तो उस वाले चैनल पर मुझे अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिला। ठीक है, कंटिन्यू मैंने वीडियोस बनाना शुरू किया, कुछ कुछ व्यूज़ आने लगे, एक एक दिन में एक एक दो दो डॉलर बनना शुरू हो गया। ठीक है, तो उसी तरह से चलता रहा। अब क्या हुआ, उसमें काम करते करते दोस्तों घर से अब प्रेशर आना शुरू हुआ।
कि तुम्हें कुछ करना है, कुछ करो, काम करो, आठ दस हज़ार महीने में नहीं आएगा तो कैसे काम चलेगा। मैं तो मतलब दो हज़ार कमाता था तो वो तो मेरा पढ़ाई लिखाई में ही चला जाता था, घर पे मैं कुछ भी हेल्प नहीं कर पाता था। तो फिर घर से प्रेशर आने लगा, तो घर में मैंने क्या किया कि किसी तरह से चलो मैं कर रहा हूँ कर रहा हूँ, साइबर कैफे में ही काम कर रहा हूँ, फिर यूट्यूब पे भी करता रहा टेक्निकल मनोज पे। उसमें दोस्तों एट्टी डॉलर कंप्लीट हो गया कुछ वीडियोज़ अपलोड करने के बाद, मान के चलो सौ डेढ़ सौ वीडियोज़। एटी डॉलर जब कंप्लीट हो गया उसके बाद मैंने घर पे बोला कि मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ, मेरा हंड्रेड डॉलर होने के बाद जो कि साढ़े सात हज़ार के करीब होता है, वो पैसा मेरा पेमेंट आने वाला है यूट्यूब के थ्रू। आप लोग हड़बड़ाओ मत, आप लोग बहुत प्रेशर कर रहे हो कि जॉब करो जॉब करो, पैसा मैं यूट्यूब से ही कमाऊंगा। तो घर पे पापा तो शौक हो गए कि ऐसा कैसे हो सकता है, कोई वीडियो डाल करके कहीं पे कैसे मतलब पैसा आ सकता है। मुझे बोलने लगे तुमको पागल बना रहा है ये सब, ध्यान मत दो, पढ़ाई लिखाई में ध्यान दो। डांट भी सुना मैंने घर से। फिर मैंने बोला नहीं थोड़ा वेट करो, एक डेढ़ महीने के अंदर में ही पेमेंट आ जाएगा। अब दोस्तों उसी बीच एक बहुत बड़ा दुर्घटना हो गया कि मेरे चैनल का जो एडसेंस अकाउंट है वो डिसेबल्ड हो गया परमानेंटली, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब का जो गाइडलाइंस होता है, रूल रेगुलेशन, उसके बारे में मुझे अच्छे तरीके से जानकारी नहीं था, उसे उस टाइम कोई बताने वाला नहीं था, उस टाइम यूट्यूबर्स कोई नहीं था, तो मेरा वो चैनल पे परमानेंटली डिसेबल्ड हो गया। अब मैं घर पे कैसे समझाऊँ, पेमेंट तो आने से रहा, पेमेंट तो आएगा नहीं, डिसेबल्ड हो गया। अब घर पे मैं सोच रहा हूँ भाई अब बोलूँ तो बोलूँ क्या। तो दोस्तों एक डेढ़ महीने तक मैं डिप्रेशन में चला गया। मैंने सोचा कि शायद से मेरे किस्मत में यूट्यूब वगैरह नहीं है, मेरे साथ पैसा वैसा मैं नहीं कमा पाऊंगा यूट्यूब से, और घर से भी इतना प्रेशर आ रहा था। साथ ही साथ गांव वाले लोग, घर वाले, बगल वाले सब बोलते थे ये तो लड़का पागल हो गया, क्या क्या करता है यूट्यूब पे वीडियोस, मतलब मोबाइल पे अपना वीडियो कैमरा ऑन करता है और क्या क्या बकता रहता है, सब पागल बोलने लगे उस टाइम। और मैं भी मतलब कि डिमोटिवेट हो गया कि शायद से मैं कुछ प्रूव भी नहीं कर पाऊंगा किसी के लिए कि मैं कुछ कर रहा हूँ। तो मैंने एक डेढ़ महीने तक पूरा यूट्यूब छोड़ दिया। फिर मैं वहीं साइबर कैफे में घिसा पिटा ज़िंदगी, फिर बच्चों को पढ़ाना, वहीं काम कंटिन्यू करता रहा। एक डेढ़ महीने के बाद दोस्तों थोड़ा सा जब ये हुआ ना कि नहीं चलो क्या ही लगता है, एक इंटरनेट पैक तो फ्री में था उस टाइम, जियो फ्री नेट देता था, सोचा थोड़ा टाइम और दे देते हैं। तो एक डेढ़ महीने के बाद डिप्रेशन से थोड़ा सा निकल करके एक और यूट्यूब चैनल बनाया, जो कि आज आप सबके सामने है, Manoj Dey नाम से यूट्यूब चैनल है। वो वाला चैनल मैंने फिर से ओपन कर लिया। फिर से ओपन किया तो उस टाइम दोस्तों क्या हुआ, एक इंसिडेंट, यूट्यूब का एक नया रूल आ गया कि अब आपका चैनल मोनेटाइज तब होगा जब आप चार हज़ार घंटा वॉच टाइम कंप्लीट करोगे, एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करोगे। अब वो वाला क्राइटेरिया आप पूरा करो तब आपका चैनल मोनेटाइज होगा। फिर मैंने सोच लिया कि भाई मेरे से यूट्यूब शायद से मेरे नसीब में नहीं है, तो चलो फिर वीडियो बनाना शुरू किया, बनाना शुरू किया। चार महीने में मैंने वो क्राइटेरिया भी पूरा कर लिया। पूरा करने के बाद मेरा चैनल चला गया रिव्यू पे। अब रिव्यू पे जाने के बाद दोस्तों वो मोनेटाइज हो ही नहीं रहा, रिव्यू पे ही पड़ा हुआ है। अब क्या हुआ कि चार महीने तक रिव्यू पे ही रहा। अब घर से और प्रेशर आना शुरू हुआ कि तुमको अब जॉब कुछ ना कुछ करो, कुछ तो करना पड़ेगा, घर में नहीं चला सकता। पापा बोले कि मेरे से अब नहीं हो पा रहा है, अब मतलब करूँ तो करूँ का। आप समझ सकते हो उस टाइम कितना मतलब मेरे एक प्रेशर आ रहा था, यूट्यूब करूं कि जॉब करूं कि साइबर कैफे में काम करूं कि घर का बात सुनूं कि जाके जॉब ज्वाइन कर लूं, मतलब इस तरह का सिचुएशन क्रिएट हो गया उस टाइम। तो कहते हैं ना दोस्तों कि एक डायलॉग है कि जैसे मैं हम कोई दरवाजा को तोड़ने की कोशिश करते हैं तो मान लीजिए उससे लात से मार मार के तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जब वो टूटने वाला होता है तब मैक्सिमम लोग उसको छोड़ देते हैं, वो हार मान जाते हैं कि शायद से उससे नहीं टूटेगा वो दरवाज़ा। लेकिन शायद वो एक दो और लात मारता ना तो वो दरवाज़ा टूट जाता।
तो मैंने फिर अपने दिल की बात सुनी कि चलो एक महीना और देख लेते हैं, अगर चैनल मोनेटाइज हो गया तो। तो मैंने घर पे पापा से एक महीने का टाइम ले लिया कि एक महीना में अगर मेरा यूट्यूब से थ्रू कुछ नहीं होता है तो मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा, जाकर के जॉब ज्वाइन कर लूंगा। उसके बाद दोस्तों वो जो एक महीने का जो ज़िंदगी था मेरा, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि ख़राब परिस्थिति में मेरा बीत रहा था। रात रात भर नींद नहीं आती थी, हमेशा मेल वगैरह चेक करता रहता था कि कब आएगा यूट्यूब से, कब मोनेटाइज होगा। बट उस टाइम भी मैं कंटिन्यू यूट्यूब पे वीडियोस बनाता रहा, ठीक है। और यूट्यूब पे मैं वीडियो जो बनाता था ना, वो एक छोटे से फ़ोन से बनाता था। मेरे पास कुछ भी इक्विपमेंट नहीं था, एक सस्ता सा स्मार्टफोन था, उसी से मैं वीडियोस बनाता था। ना मेरे पास ट्राइपॉड था, ना मेरे पास माइक था, कुछ भी नहीं था। और अपना घर भी नहीं था, अपना घर नहीं था। मैं किसी दूसरे के घर के एक सीढ़ी का जो कोना होता है, उस सीढ़ी के कोने पे स्टूल लगा करके बैठ करके उसी पे वीडियो बनाता था। कभी कभी आउटडोर जा करके, जंगल तरफ जा करके अकेले में, ताकि कोई देखे नहीं, क्योंकि लोग तो भाई पागल बोलते थे कि क्या कर रहा नहीं कर रहा। तो उसी बीच एक महीने तक वीडियोस बनाता गया बनाता गया और फाइनली एक दिन ऐसा आया कि सुबह मेरे पास मेल आता है कि यूट्यूब की तरफ से मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया। उस टाइम मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हुआ, इतना ज़्यादा खुश हुआ कि मैं अपना खुशी जाहिर नहीं कर पा रहा था किसी से, क्योंकि कोई समझता भी नहीं था कि यूट्यूब आखिर क्या होता है नहीं होता। तो फाइनली चैनल तो मोनेटाइज हो गया। मोनेटाइज जब हुआ दोस्तों मेरा चैनल, उस टाइम मेरा तैंतीस हज़ार सब्सक्राइबर्स बन चुका था उस चैनल पर, क्योंकि आठ महीने के बाद चैनल मोनेटाइज हुआ। तो तैंतीस हज़ार सब्सक्राइबर होने की वजह से मेरे चैनल पर व्यूज़ अच्छा खासा उस टाइम आना शुरू हो गया था। तो क्या हुआ कि एक ही महीने में मेरे चैनल पर हंड्रेड वाला जो डॉलर वाला जो होता है माइलस्टोन, वो कंप्लीट हो चुका था। दो सौ डॉलर मैंने कमा लिए एक महीने में। दो सौ डॉलर होता है चौदह हज़ार के करीब। अब वो चौदह हज़ार दोस्तों फर्स्ट पेमेंट मेरे बैंक पे आता है। और ये चौदह हज़ार रुपये आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा अमाउंट हो सकता है गरीब फैमिली के लिए, जिसके पापा सिर्फ ढाई सौ रुपये पर डे कमाते थे। मतलब महीने में आप समझ सकते हैं छः से सात हज़ार रुपया। और एक ही बार में बैंक में जब चौदह हज़ार आता है तो वो खुशी अलग लेवल का खुशी होता है। तब मैंने जाके घर पे बोला तो पापा, घर वाले, मम्मी, दादी सब कोई बहुत ज़्यादा खुश हुई कि हाँ इन्होंने सच बोला था। उस टाइम मैंने प्रूफ किया कि हाँ यूट्यूब से पैसा आता है। तो दोस्तों उसके बाद क्या हुआ कि लोगों का भर भर के मेरे वीडियोस पे प्यार आने लगा, चैनल तो रॉकेट की तरह चलने लगी, ठीक है। एक साल में मैंने जो हज़ार में इनकम करता था वो मेरे लाखों में बदल गया। आज के डेट पे दोस्तों मैंने यूट्यूब के थ्रू काफ़ी सारा चीज़ खरीदा हुआ है। लाइक एक पच्चीस लाख का तो मैंने कार ही ले लिया, एक प्लॉट खरीदा, अपना घर भी बना रहा हूँ, मम्मी पापा का लाइफस्टाइल ही पूरा बदल दिया। एक कच्चे से मकान में रहते थे, आज मेरे पास अच्छा खासा घर है, अब नया घर भी एक बन रहा है, लैपटॉप, महंगे महंगे फोन्स, सब कुछ मेरे पास आज की डेट पे है, मतलब हर एक कुछ है। तो दोस्तों मैंने यूट्यूब से तो काफ़ी कुछ अचीव किया है, लेकिन मेरे लिए सबसे बड़ा जो अचीवमेंट था वो था पापा को रिस्पेक्ट दिलाना। जब मेरे पापा पंचर बनाते थे तो उस टाइम मेरे पापा का बात को कोई भी वैल्यू नहीं करता था, मैंने जैसा बताया। और आज के डेट पे लोग उनके बातों को काफ़ी अच्छे से सुनते हैं, तो ये मेरे लिए सबसे बड़ा अचीवमेंट था। आज लोग बोलते हैं कि देखो वो Manoj Dey के पापा है, तो आज मेरे नाम से पापा का नाम पहचान में आता है, ये बहुत बड़ी बात है, जो कि आप लोगों के भी दिल में ये चीज़ होना चाहिए। आपके पापा का नाम आपके थ्रू से हो, तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है आपके लाइफ में। तो दोस्तों आप सबके मन में एक डाउट तो अभी होगा कि उस टाइम तो आपने, मतलब मैं तो यूट्यूबर बन गया क्योंकि उस टाइम कंपटीशन कम था, लेकिन ऐसा सीन नहीं है। जब मैं यूट्यूब पर आया था उस टाइम भी कंपटीशन था और आज भी कंपटीशन है, और अगर आप चाहो तो कंपटीशन नहीं है, सब आप पे डिपेंड करता है। कंपटीशन बोल के कुछ नहीं होता। आज के डेट पे रिसेंटली बहुत सारे यूट्यूबर्स आज उभर करके आ रहे हैं। आप लोगों को पता होगा सौरभ जोशी सबसे बड़े ब्लॉगर, तो आप भी कर सकते हो। वो रिसेंटली ही चमका है यूट्यूब पे, वो ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, सिर्फ आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए और आपके पास नॉलेज होना चाहिए। आपको ऐसा नहीं कि अच्छा कैमरा चाहिए, माइक चाहिए, ये सब कुछ नहीं। एक स्मार्टफोन अगर हो तो आप यूट्यूब पे चैनल बना करके यूट्यूब जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। बस आपके पास तो तीन चीज़ होना चाहिए, वो है पैशंस, ठीक है, आपका लगन और मेहनत। ये तीन चीज़ अगर आपके अंदर में है तो आप यूट्यूब पर आराम से ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों अब मैं थोड़ा सा एक लाइन आप लोगों को बोलना चाहूँगा। देखिएगा कि मैक्सिमम लोग अपने किस्मत को हमेशा दोष देते हैं कि मेरे किस्मत में शायद ये चीज़ नहीं है, मेरे से ये चीज़ नहीं हो पाएगा। तो मेरा भी जर्नी काफ़ी हार्ड रहा। मैंने जॉब करने गया तो मेरे से हुआ नहीं, रिटर्न घर आ गया। कितने सारे यूट्यूब चैनल्स बंद हो गए, एक में एट्टी डॉलर होने के बाद भी बंद हो गया। अगर मैं उस टाइम हार मान लेता तो शायद आज इस मुकाम पे नहीं होता। आज manoj dey channel पर 2.6 मिलियन सब्सक्राइबर आज के डेट पे नहीं हो पाता। तो किस्मत जैसी कोई भी बात नहीं होती, किस्मत आप खुद बनाते हो, आप जैसा कर्म करते हो। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, ठीक है। अपने लाइफ के बारे में तो भाई फुल फोकस रहना है कि लाइफ में आपको कुछ अच्छा करना है, उसमें लगन लगाइए, मेहनत कीजिए, फोकस कीजिए। पढ़ाई के साथ साथ आप यूट्यूब को भी एज ए पार्ट टाइम कर सकते हो। तो आप लोग भी कंटिन्यू कीजिए, आप भी हो सकता है कि आप अच्छा खासा मुकाम हासिल कर सकते हो।
क्योंकि आप JoshTalks देख रहे हैं, जाहिर सी बात है कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। ये जाहिर सी बात है कि आप अपनी ज़िंदगी को सीरियसली लेते हैं, आप वो सारे Skills एक्वायर करना चाहते हैं जिससे आप ज़िंदगी में तरक्की कर सकें, लोगों से आगे बढ़ पाएँ। और अगर ये सच है तो JoshTalks का ही एक ऐप है JoshSkills, जहां एग्जैक्टली इसी चीज़ को करने के लिए बहुत ही खूबसूरत बहुत सारे कोर्सेज बनाए गए हैं। कोर्सेज जो लाखों स्टूडेंट्स ऑलरेडी ले चुके हैं। ये कोर्सेज स्पेसिफिकली सिर्फ एजुकेशनल नहीं है जहां आप एक्सेल Skills, पावर पॉइंट Skills और ये सब सीख सकते हैं, बल्कि लाइफ Skills भी हैं जहां आप पब्लिक स्पीकर कैसे बना जाए वो सीख सकते हैं, आप कॉन्फिडेंस कैसे एक्वायर कर सकते हैं वो सीख सकते हैं, आप हेजिटेशन के बिना कैसे बोलें वो सीख सकते हैं, आप अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप कर सकते हैं वो सीख सकते हैं। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। तो अगर आपको ये टॉक पसंद आया हो, JoshTalks जो करता है वो पसंद है, तो आपको JoshSkills भी बहुत बहुत ही फायदेमंद लगेगा। आज ही डाउनलोड करें JoshSkills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।
JoshTalks अब Spotify एक्सक्लूसिव पॉडकास्ट है, जिसके साथ JoshTalks की सभी कहानियां ऑडियो फॉर्मेट में अपलोड होंगी केवल Spotify पर। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप JoshTalks Podcast को फॉलो कर सकते हैं और सुन सकते हैं ऐसी कई प्रेरणादायक कहानियां सिर्फ Spotify पर।